तो छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट के लिए इस वक्त के बहुत ही महत्वपूर्ण जो है अपडेट्स देखने को मिल रहा है। आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही अच्छी नौकरी के नए वैकेंसी जो है, नए रिक्वायरमेंट्स की सौगात निकल कर आ चुका है। आप सभी स्टूडेंट के लिए छत्तीसगढ़ में जो है 390 पदों पर, जी हाँ छत्तीसगढ़ में जो है 390 पदों पर हॉस्टल वार्डन छात्रावास अधीक्षक के जो है बम्पर भर्ती आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है 2023 में निकल कर आ चुका है। जी हाँ, पोस्ट की बात करें तो 390 वैकेंसीज हैं। तो इस वक्त किस hostel warden bharti परीक्षा से रिलेटेड ब्रेकिंग न्यूज़ है। 390 नई भर्ती जो है आप सभी स्टूडेंट के लिए निकल कर आया है। इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा कि hostel warden के 390 पोस्ट के लिए आवेदन करने के लिए योग्यता क्या होगा, सिलेबस और एग्जाम पैटर्न क्या होगा, कौन से सब्जेक्ट से कितने अंकों के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कटअप जो है कितना जाने वाला है, सैलरी आपको कितना मिलेगा, चयन प्रक्रिया जो सिलेक्शन का प्रोसीजर है वो आपका जो है किस तरीके से होने वाला है। तो इस वीडियो में आपको हर एक जानकारी जो है पूरे अपडेट्स आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो छत्तीसगढ़ में vyapam के द्वारा ही hostel warden के एग्ज़ाम्स लिए जाएंगे और 390 पदों पर भर्ती जो है छत्तीसगढ़ में होना है। तो सबसे पहले हम बात करें योग्यता की, क्वालिफिकेशन आखिरकार hostel warden बनने के लिए क्या होता है, जिससे हम hostel warden bharti परीक्षा एग्ज़ाम्स की तैयारी अच्छे से कर सकें और hostel warden बन जाए। तो सबसे पहले तो आपका 12वीं पास होना चाहिए। 12वीं आपका माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर बोर्ड से पास आउट होना चाहिए, चाहे आपने सी जी बी एस ई किया हो, सी बी एस ई किया हो, बस बोर्ड होना चाहिए। फिर इसके साथ आपका जो है कंप्यूटर जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, हर महीने में कंप्यूटर से इम्पोर्टेंट होता है। तो एक वर्ष का डिप्लोमा कोर्स जो है इसमें बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी होता है, इम्पोर्टेंट होता है। तो यदि आपने एक वर्ष का I T I COPA किया है, डी सी ए किया है, आपने पी जी डी सी ए किया है, बी सी ए किया है, या फिर आपने कंप्यूटर साइंस या फिर आपने कंप्यूटर साइंस किया है, तो आप इसमें एलिजिबल रहेंगे और आप जो है hostel warden के 390 पोस्ट के लिए बेझिझक आप आराम से इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें आयु सीमा, एक उम्र की बात करें तो hostel warden बनने के लिए मिनिमम आपका एज उम्र जो है 21 वर्ष होना चाहिए। वहीं अधिकतम उम्र मैक्सिमम एज लिमिट जो है 40 वर्ष होना चाहिए। कैटेगरी वाइज छूट की बात करें तो आयु सीमा में एज लिमिट में आपको यदि आप एस सी और एस टी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं 5 वर्ष का छूट दिया जाएगा। तो यदि आप 45 वर्ष के हैं आप आवेदन कर सकते हैं। वहीं यदि आप ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं 43 वर्ष के हैं तो भी आप इसमें hostel warden bharti परीक्षा में आप आराम से जो आवेदन कर पाएंगे। तो छत्तीसगढ़ में एक के बाद एक जो है नई नई गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज, नए नए नोटिफिकेशन, नए नए भर्ती आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है निकाले जा रहे हैं और इसका सीधा सीधा असर, सीधा सीधा फ़ायदा और लाभ जो है आप ही सभी स्टूडेंट को मिलने वाला है। जहाँ तक अब अगर हम बात करें सैलरी की कि वार्डन भर्ती परीक्षा में कितना सैलरी मिलेगा, तो इसमें स्टार्टिंग सैलरी आपको जो है 22,000 रुपये जो है आपको हर एक महीने जो है सैलरी दिया जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा अमाउंट है। इसके साथ सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसीजर आपका जो है डायरेक्ट भर्ती होता है, सीधी भर्ती होता है।
सिर्फ आपको एग्ज़ाम्स को बस क्वालिफाई करना है, उसके बाद आप जो है छत्तीसगढ़ में hostel warden जो है बन जाएंगे। चयन प्रक्रिया बहुत ही आसान है, इसमें किसी भी तरह से आपको इंटरव्यूज़ वगैरह देखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं आपके सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में, और साथ ही कटअप के बारे में भी आपको बताऊंगा कि कटअप जो आखिरकार कितना जो है जाने वाला है, कितना नंबर आपका आएगा जिससे कि आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा। तो अब हम बात कर लेते हैं छात्रावास अधीक्षक भर्ती परीक्षा के सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न की, जो 390 पदों पर भर्ती जो है आपके होना है। तो 150 प्रश्न आपके एग्ज़ाम्स में कंपलसरी हैं, 150 प्रश्न पूछे जाएंगे जो कुल 150 अंकों के होंगे। प्रत्येक प्रश्न आपके एक अंक के होंगे और वन बाई फोर आपके इसमें माइनस मार्किंग होंगे, निगेटिव मार्किंग होंगे। चार प्रश्न आपने गलत किया है तो पाँच नंबर आपका सिंपल जो है कट जाएगा। कंप्यूटर्स की बात करें तो कंप्यूटर से आपके एग्ज़ाम्स में पचास अंकों के पचास प्रश्न जो है आपके एग्ज़ाम्स में पूछे जाएंगे। इसके साथ हिंदी से भी दस अंकों के दस प्रश्न आएंगे, अंग्रेजी से भी दस अंकों के दस प्रश्न, सामान्य ज्ञान से बीस अंकों के बीस प्रश्न, समसामयिकी घटनाक्रम करंट अफेयर से भी बीस अंकों के बीस प्रश्न, छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी से भी बीस अंकों के बीस प्रश्न और इसके साथ मैथ्स से गणित से भी बीस अंकों के बीस प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम बात कर लेते हैं कंप्यूटर्स की। तो कंप्यूटर hostel warden भर्ती परीक्षा में सबसे मेन इंपॉर्टेंट आपका जो है कंप्यूटर्स होता है और पहला टॉपिक भी। तो कंप्यूटर से आपके एग्ज़ाम में सीधा पचास अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे आपके एग्ज़ाम्स में, जिसमें कम से कम आपको पचास में से पच्चीस नंबर लाना आपको अनिवार्य है, कंपलसरी है। यदि आपका कंप्यूटर्स में पचास में से पच्चीस नंबर आता है तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, अन्यथा आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। कंप्यूटर्स के सिलेबस की बात करें तो इससे आपके एग्ज़ाम्स में आपके एग्ज़ाम्स में आएंगे कंप्यूटर का परिचय, कंप्यूटर के उपयोग, कंप्यूटर की सामान्य जानकारी, कंप्यूटर की जो है बेसिक नॉलेज पूछे जाएंगे। साथ ही कंप्यूटर्स के प्रमुख भाग जिसमें CPU, input device, output device के बारे में पूछे जाएंगे। प्रिंटर के प्रकार, inkjet, laser jet, dot matrix printer और सभी प्रकार के प्रिंटर्स के बारे में आएंगे। साथ ही ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में जानकारी, एम एस ऑफिस में आपका M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, M S Access, इन सभी चीज़ों के बारे में नॉलेज आएगा। साथ ही इंटरनेट के बारे में पूछे जाएंगे, ईमेल के बारे में, सर्च इंजन के, वेब ब्राउज़र्स हो गए, शॉर्टकट कीज हो गए, फुल फॉर्म्स हो गए, इन सभी चीज़ों के बारे में आपका कंप्लीट जो है बेसिक नॉलेज पूछे जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके एग्ज़ाम्स के लिए। तो कंप्यूटर जो है हर महीने में इंपॉर्टेंट है। तो कंप्यूटर्स के लिए one of the most best books, सबसे इंपॉर्टेंट पॉपुलर बेस्ट बुक्स है आपका परीक्षा मंथन का। जी हाँ, यदि हम परीक्षा मंथन का बुक लेते हैं कंप्यूटर परिचय, जिससे कि आपके कंप्यूटर्स की तैयारी जो अच्छे से हो पाएगा, कंप्यूटर के संपूर्ण नॉलेज आपको मिलेगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ हिंदी के बारे में। तो हिंदी से दस अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे। हिंदी में आपके एग्जाम्स में आएंगे स्वर, व्यंजन, वर्तनी, वचन, काल, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, प्रयोग, समास, रचना एवं प्रकार, संधि की जानकारी, उपसर्ग एवं प्रत्यय, तत्सम, तद्भव, देशज, पर्यायवाची, विलोमार्थी, अनेकार्थी शब्द, मुहावरे व लोकोक्तियाँ, ये सभी आपके हिंदी के ग्रामर में पूछे जाते हैं, हिंदी के व्याकरण में। तो हिंदी के व्याकरण के लिए दिल्ली आईएएस एकेडमी का बुक ले सकते हैं। दिल्ली आईएएस एकेडमी के बुक में आपको हिंदी के बारे में कंप्लीट नॉलेज मिल पाएगा। इसके साथ मैं आपको बता दूं इंग्लिश के बारे में, तो इंग्लिश भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंग्लिश में आपके एग्जाम्स में जो है ग्रामर्स पूछे जाते हैं। ग्रामर्स में आपके एग्जाम्स में ये सभी आएंगे, noun, pronoun, tense, voice, narration, conjunction, preposition, article, degree, question tag, one word substitution, subordinate, coordinate, finite verb, non finite verb, precis writing. तो इन सभी से हम जो है इंग्लिश के ग्रामर्स की तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हैं और आपको ग्रामर्स के बारे में कंप्लीट एक्यूरेट नॉलेज मिल पाएगा। इसके साथ हम बात करें सामान्य ज्ञान के, तो छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान के लिए सबसे पहले तो आपको कंपटीशन एकेडमी हरिराम पटेल सर का बुक लेना है, जिससे कि आपके छत्तीसगढ़ के एग्जाम्स की तैयारी अच्छे से हो पाएगा। तो इन सभी से तैयारी कीजिए, डेफिनेटली आप एग्जाम्स को क्वालिफाई कर पाएंगे और आप एग्जाम्स में जो है बहुत ही अच्छे से नंबर ला सकते हैं। तो इन सभी से तैयारी कीजिए, आसानी से एग्जाम्स क्वालिफाई हो पाएगा। तो प्लीज़ अगर वीडियोस अच्छा लगा हो, वीडियोस पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इन वीडियो को जितना हो सके अपने फैमिली में, दोस्तों में शेयर कीजिए। तो इसी तरह से नई नई वीडियोस मिलते रहेंगे। बस अपना ख्याल रखिए। छत्तीसगढ़ में हॉस्टल वार्डन के 390 पोस्ट जो है, 390 वैकेंसी जो है आने वाला है। भर्ती नई वैकेंसी आएगा, कोई नई अपडेट्स आएगा तो अवश्य रूप से आप सभी को मैं बताऊंगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में और।